पिछले 24 घंटे में कोरोना के प्रदेश में 7430 नए संक्रमण 8409 घर गए सेंपल 8409 संक्रमण दर 9.24 रिकवरी 9.07 एक्टिफ केस 5,29,623 बचे हैं पुलिस के 57 नए जवान संक्रमित 1215 जवान पूरे प्रदेश में संक्रमित हैं किसानों के सिंचाई के दर बढ़ाने पर बोले किसानों के उपर कोई दर नहीं बढ़ाई जाएगी नहरों में सिंचाई के मिलने वाले पानी पर कोई दर नहीं बढ़ाई जाएगी बचट में सुजाब के आरोब पर कॉंग्रेस विधायक भी दे दे अपनी राए मश्वरा दे दे नहीं रहे तो कोई क्या कर सकता है आंगे कहा 11 बजे से मंत्राले में बेठक है मंत्राले में बेठक में जो भी निश्कर्ष होगा उसको लेकर मैं आपसे रूबरू हों पिछले 24 गंटे में कूरोणा के नए प्रक्रण 7,430 आये हैं जबकि ठीक होने वाल के अपने अपने घरों की और जाने वाले 8,409 लोग हैं लगातार घट्यक्रम में है पिछले आठ जिन से मैं आपको जानकारी दे रहा हूं एक्टिव केस पूरे प्रदेश में अब 52,963 कुल बचे हैं कल जो हमने सेंपल लिये हैं मद्ध्य प्रदेश के अंदर वो 80,409 है संक्रमर्दर वर्तमान में हमारी 9.24 मद्ध्य प्रदेश की है जबकि रिकर्वी दर हमारी 92.07 है पिछले 24 गंटे में हमारे पुलिस के जवान 57 नई संक्रमित हुए है बर्तमान में एक्टिब पुलिस के हमारे जो जवान है उनकी संक्या 1,215 है कल जो संपूर्ण प्रदेश में वैक्सिनेशन हुआ है वो 3,19,972 संपूर्ण प्रदेश के अंदर वैक्सिनेशन हुआ है कुल अभी तक 11 करोड सरसथ हजार 260 लोगों को वैक्सिनेशन हो चुका है गांदी से मावप्राय मनी इंद्रा गांदी जी मनी राजीव गांदी जी मनी राहुल गांदी जी मनी प्रियंका गांदी जी प्रियंका के सब्ता की प्राप्ती के लिए दो बच्चे आगे पीछे वो भी गांदी लिखेंगे वो ही लिखेंगे और गौड से के बारे में बात करना उन लोगों को सोबा नहीं देता है जिनके ऊपर से नीचे तक सिखों की हत्या के और दंगों के छीटे जिनके पड़े हुए हो वो क्या गौड से की बात कर रहे हैं और वो क्या गांदी की बात कर रहे हैं हमारी आस्था के जितने चिन है आस्था के जितने पतीग है हमारी आस्था के जितने आयाम है कांग्रेश के तथा कतित जो लोग होते हैं यह सिर्फ उनी को इस तरह से तारगेट करते हैं जो कि पीड़ा दायक है मुस्तफा जी को मैं भी इस बात से सहमत हूँ कि ततकाल माफी मांगना चाहिए और माफी अगर वो नहीं मांगते हैं तो वहां के जो मुखी साहब है उनको उठाने जा रहे हैं दरसल कि यह जो कमला जी एक मात रहसे प्रदेश अध्यक्षे जिनके ने तो तुम्हें तीस विधायक छोड़के गए जब मुक्वन्त दिते तो चलो-चलो कह रहे थे अब घर-घर चलो कह रहे हैं अकेले पड़ गया है कोई नेता साथ नहीं है इसलिए एकाद दिन में वो खुद भी घरीब